हाई फ्रेंद्स मैं हूँ रिखा जातो वेलकम टू बेखा किच्छन आज मैं बनाने जा रहे हूँ चॉकलेट बरफी अगर आपको पसंद है तो प्लीज बने चनल को सस्क्राइब पीजिए और दिखते हैं इसमें क्या लगता हूँ कैसे बनता है यह मैंने लिया है चान्दी पाउडर 50 ग्राम को और यह मैंने लिया है खुआ अधा किलो और घर पे आप बना सकते हैं मैंने मिल्क पाउडर से खुआ बनाना बताए तो मैं आपको इसका लिंग दे दूंगी तो आप देख लीजे और यह मैंने लिया है इलाची पाउडर आधा टीबल स्पुन और हम तोड़ाता घी से ग्रीश कर दूंगी से और इसके एक साइड में हम रख देंगे हर साइड में अच्छे से लगा दीजे कि जो हमारी बरफी अच्छे से निकल जाए और क्योंकि अभी टक्षा बंदन आने वाला है और बाहर के मिठावें बहुत मिलावट होती है तो घर पर बनाई गया पसंद आतों प्लीज कमेंट करें और अभी हम इसको साइड में रख देते हैं यह मैंने गयास को अन कर लिया है और गयास के पैन रख लिया है और अब इसमें हम गे डाल देगे एक टेबल स्पून की डालने जाता नहीं थोड़ा सा थोड़ा गरम होने देते हैं आए को काइग रख ऊफ inner के ढ़िए और इसको अगल हम इसमें डालने खोवेको तो आप यह मैने दाल ले गया है और इसको चलाते रहेंगे अच्छे से भूनेंगे और इसके गी चोडने तक हम पकाएंगे चलाते हुए और आप अगर आकर पास नॉन पैन नहीं है कडाई तो आप नॉर्मल कड़ाय लीजे और जाड़ा रहना चाहिए और उसमें अच्छे से हम खोवे को भुनेंगे खोवे में से अच्छे से ऑईल जब निकलने लगे गी तक तक इसे हम पकाएंगे अच्छे से भुनते रहेगे कंटी में तक अच्छे से भुन लेंगे अपन्टिक में चलाते रहेगे और यह अच्छे से घी छोड़ने लग गया है थोड़ा औरी से हम पकाएंगे और जलने नहीं पाए अच्छे से चलाते रही है और इसके अच्छे से घी छोटने तक हमें पकाना है तो थोड़ा से और पकाएंगे तो यह हमारा मावार घी छोने लग गया है और अच्छे से पक गया है गी छोने लग गया है देखिए साइट से देख रहा होगा अलका और अब इसमें हम शक्कर को डाल देंगे यह शक्कर का है दरदरा पीसे आप शक्कर और इसमें हम मिलाएंगे अच्छे से मिक्स करेंगे और अच्छे से मेल्ट होने देंगे और अच्छे से चलाते रहेंगे, इसमें मिक्स कर लेंगे, इससे बहुत जल्दी कि आप शक्कर गल जाता है, और अच्छे से पक जाता हो जादा कड़क नहीं होता है, तो इसे हमें अच्छे से मिला लूँगे, यह मैंने अच्छे से सक्कर को मिला लिया है, इसमें, और इसक गुल्ले-देंगे ब exista 11 इसु तब तक पकाना है कि यह मारी अच्छे से नभी जम जाये उतना पकाना है हम 함 tweet पकाएंगे चलाते हुए कंटीनु अच्छे से मेल्ट होने देंगे शक्तों को इसमें गुलने देंगे और यह से कंटीनु चलाते रहेंगे अच्छे से इसे मिक्स करते जाएंगे कि कहीं से जले ना यह और यह अच्छे से इखे अच्छे से मेल्ट हो गया है और इसमें इसे बबल आने लगए है तो यह अच्छे से पंटिया है मेल्ट हो गया है मारा शक्कर और इसमें अभी हम कोको पाउडर डालेंगे थोड़ा चला लेते हैं इसे पंटीनु आप चलाते रहें और अब इसमें कोको पाउडर डाल देंगे और इसको अच्छे से निक्स करेंगे और गयास को मैंने इंदम कम रखा है और अच्छे से मिलाएंगे अच्छे से पुरा मिल जाना चाहिए तो इसे मैंने अच्छे से मिला लिया है कोको पौर्डर को यह चॉकलेट पौर्डर है इसे अच्छे से पग गया है और अब मैं हम डाल देंगे काजू और इलाएची उसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और चलाते तेरह के झातेनं दोल्विए कि अथे मुर्चने लेंगे इसे और इसे अफिर्थेमे निकाल दोलएगे और आपको अगर चाहिए तो जॉड़ा पॉडर याप मचों यूज रहें लेकिन इसे भी अच्छा तर भाप मना के लिखी एप अच्छे मैं मिक्स कर लोंगे यह मैंने सारे चीजों के अच्छे से मिला लिया है और अभी हम डैस को आफ कर देंगे और इसको ट्रे में निकाल लेंगे और अभी हम इस ट्रे में निकाल लेंगे जो मैंने ग्रीश किया है इसमें हम निकाल लेंगे सारा अच्छे से तो इसमें साहारागी निकाल लेंगे यह मैंने अच्छे से निकाल लिया थोड़ा सा जो काजु था इसमें उपसे ऐसे डाल देंगे और इसको सेट होने देंगे जब अच्छे से सेट है थोड़ा सा इसे दबा देजिए ऐसे करके हम दबा देंगे और इसको सेट होने देते हैं फिर उसके बाद हम कट करेंगे और पिर चांदी का वक लगाएंगे अब इसमें हम चांदी का वक लगाएंगे अगर आपके पास नहीं है तो चलेगा तुम मेरे पास है तो मैं लगा रही हो हूँ ऐसे करके लगा देंगे और जैसे मैंने पहले ही बोला आपको कि आप चोकलेट डाक और लाइट दुना आता है दो टाइप के आते हैं चोकलेट पावडर तो आप डाक लिजे या तो जो नॉर्मल चोकलेट होता है वो लिजे और इसको हम अच्छे से लगा लेंगे इसके और यह रिखें अच्छे से लग गया है तो यह मैंने वर्क लगा लिए अभी से हम कट कर लेते हैं आपको जो सेप देना हो उससे में आप कट कर लेजिए और ऐसे करके हम कट कर लेते हैं करेंगे दूसरी साइड से भी जितना बड़ा छोटा आपको जो डिजाएं का आपको बरफी कट करना हो आपकर कर सकते हैं और मैं ऐसे कट कर लिए हूं और इसके साइड से हम किनारे को थोड़ा सा दिला कर देंगे कि निकल जाए यह मैंने किनारे से दिला कर लिया है और अभी से हम निकाल लेंगे इसे करके सारे बरफी को हम निकाल लेते हैं और इस प्लेट में सब करते हैं और देखें ऐसे करके तो निकाल लेते हैं और साव करते हैं प्लेट में और नीचे लगा है गी तो आराम से निकल जाता है तो इसे निकाल लेते हैं और साव करते हैं यह देखें कि थिखेंने हैं तो रस देखें आहिए तर्शा करते हैं प्लेट में इस प्लेट में निकाल लिए हैं तो यह हमारा चॉकलेट बर्फी बनके तयार है अब बना ano कि देखें अगर आपको पसंद आथि प्ंधिकमेंट करें और प्रीज मेरे बढ़े देखते रहें और बैल का बटन आप जरू दबाईए सबसे पहले वीडियों देखने के लिए तो आप इस रक्षव बंदन आप बनाईए अगर आपको पसंद आए तो कमेंट करें और देखिए कितना अच्छा है देखने में और खाने में भी टेस्ट ही है तो आप आपके देखिए और जैसे मैंने कहा कि जो को चॉकलेट पॉडर है डाक आता है और लाइट आता है तो आप देख के लिए और कम ज्यादा कर सकते हैं तो फिर से मिलते हूं मैं नए रेसीपी में बाई फ्रेंड्स